हेलो फ्रेंड्स तो welcome to Panacea for librarians classes. I hope you all are well. तो आज का हमारा टॉपिक है library association, जिसको शॉर्ट फॉर्म में LA बोलते हैं। तो library association जो हमारी यूके की एसोसिएशन है, जो कि ब्रुसेल्स में 1896 में इसका इस्टेब्लिशमेंट हुआ था और जब इस्टेब्लिशमेंट हुआ था तब इसका नाम था library association of the United Kingdom. बाद में इसका नाम चेंज कर दिया गया और इसका नाम हो गया library association. इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो लंदन। इसके जो पब्लिकेशन है उससे सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आता है। पहला है library association रिकॉर्ड, कौन सा, इसका फ्रीक्वेंसी क्या है? Monthly. Library information science abstract LISA monthly, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। केवीएस का भी क्वेश्चन रहा है कि लीसा का फ्रीक्वेंसी क्या है, तो मंथली, और इसका फुल फॉर्म क्या है, तो लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन साइंस एब्स्ट्रैक्ट कौन पब्लिश करता है, तो LA. Journal of librarianship quarterly, information science quarterly, current technology index तो मंथली। इसका नेक्स्ट टॉपिक है, पॉइंट है कि library association के द्वारा कुछ अवार्ड्स दिए जाते हैं, जैसे मैकॉल्विन अवार्ड किस लिए, तो बेस्ट रेफरेंस वर्क के लिए, बीटले मेडल किस लिए, तो आउटस्टैंडिंग इंडेक्स के लिए, बास्टरमैन मेडल किस लिए, आउटस्टैंडिंग बिब्लियोग्राफी, कार्ने मेडल किस कौन देता है, तो CILIP. तो हम लोग यहाँ पे कार्ने मेडल इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि बाद में क्या किया गया, CILIP जो CILIP है एक एसोसिएशन है जिसका फुल फॉर्म है chartered institute of library information professional. CILIP को जो है 2002 में इस्टेब्लिश किया गया था, कहाँ पे, तो स्कॉटलैंड में, किसके मर्जर के द्वारा, आईएएस प्लस LA। तो आईएएस का फुल फॉर्म याद रखिएगा, इंस्टीट्यूट ऑफ इंफॉर्मेशन साइंटिस्ट। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, तो लंदन। तो CILIP जो है बाद में LA के मर्जर से बन गया CILIP, तो अब जो है LA नहीं रहा है, तो अब आईएएस प्लस LA को मिला के क्या बना दिया गया, CILIP. और इसका full form chartered institute of library information professionals, और लीसा का फ्रीक्वेंसी याद रखिएगा, उसका हेडक्वार्टर इतना ही है, इस टॉपिक से इतना ही पूछा जाता है। तो थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक हंसते रहिएगा, पढ़ते रहिएगा और शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।